नमस्कार, rk channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपके सामने एक मैं बेबी frock लेकर आई हूँ, जो कि डेढ़ से दो साल के बच्चे की है। ये देखो, बनाने में बहुत सरल है और देखने में बहुत सुंदर लगती है। ये ऊपर गले से शुरू होकर नीचे की ओर आती है। ऊपर से मैंने नब्बे फंदे डाले हैं। नब्बे फंदे डाल के छह पटन पट्टी के बनाए हैं। उसके बाद आठ फंदे, फिर दो फंदे, फिर सोलह फंदे, फिर दो फंदे, फिर बाई फंदे पीछे के, फिर दो फंदे बटन होल सॉरी जाली डालने के लिए दो फंदे, फिर मैंने सोलह फंदे और फिर दो फंदे और फिर आठ फंदे और फिर मैंने छह फंदे बटन पट्टी के बनाए हैं। ये देखो, पहले छह फंदे रखे, फिर मैंने आठ फंदे कर लिए, फिर दो फंदे जो हम जाली डालते हैं इसके लिए, फिर सोलह फंदे रख लिए, फिर दो फंदे, फिर पीछे मैंने बाई फंदे रखे, फिर दो फंदे इसके लिए, फिर सोलह, फिर दो, फिर आठ और फिर मैंने छह। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह, उन्नीस, बीस और इक्कीस मैंने ये जाली डाली है। इक्कीस जाली डाल के उसके बाद मैंने बाजू के अलग कर दिए और आगे पीछे के अलग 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 कर लिए। बाजू पहले बनाकर फिर हमने इकट्ठा गोल जे हिस्सा बना दिया। इतना बुनने के बाद तीन उंगलों के बाद मैंने फिर दो दो के फंदे बुन के जाली डाल ली है, जो कि हमने डोरी डालने के लिए। और आगे मैंने बच्चे के हिसाब से अपनी लंबाई रख लो। ये design आपको मैं बनाना सिखा देती हूँ। ये वाला design उसके नीचे से आने के मैंने फिर सीधी सीधी सिलाइयाँ चढ़ाई हैं। ये देखो, थोड़े से फंदे मैंने डाले हैं। इसके लिए मैंने क्या किया, पहले एक फंदा सीधा उतारा, तीन फंदे सीधे बुन लिए, एक फंदा उतारा, तीन सीधे, फिर फंदा एक उतारा, तीन सीधे, फिर एक फंदा उतारा, तीन सीधे, फिर एक फंदा उतारा। उल्टी सिलाई, जो हमने फंदा उतारा था ना उसको हमने उतार ही लेना। धागा पीछे, तीन फंदे सीधे बुनने, जो हमने सीधे बुने थे उन उधर से भी सीधे बुनने, उल्टी तरफ से भी। धागा पीछे आगे किया अपनी तरफ और फंदा उतारा, फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ किया, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ किया, सीधा फंदा उतारा, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ किया और ये फंदा उतारा। सीधी सिलाई, सीधी सिलाई में क्या करना है, पहले हमने तीन फंदे उतार के एक सीधा ये रखा था ना, एक सीधा लाइट color का। अब हमने पहले तीन फंदे सीधे, नहीं, दो फंदे सीधे, ये वाला फंदा हम उतारेंगे। जो हमने फंदा उतारा था उसका इधर उधर का फंदा हमने बुनना है। एक, दो और तीन, सेंटर वाला फंदा हमने उतार लेना। एक, दो और तीन, एक फंदा उतार लिया। जो सेंटर वाला फंदा वो उतारना। एक, दो, तीन, सेंटर वाला फंदा हमने उतार लेना। ये देखो उल्टी तरफ से धागा अपनी तरफ किया, जो उतारा फंदा उतार लेना। धागा पीछे, एक, दो और तीन, फिर फंदा अपने धागा किया, उतारा फंदा उतार दिया, धागा पीछे, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, फंदा उतारा, एक, दो, तीन, धागा अपनी तरफ, फंदा उतारा, दो सीधे। ये चार सिलाइयां हमने जो डाली है ना, ये चार सिलाइयां वापस रिपीट करनी। जो हमने पहले बुनी थी ना, ये वाली, वो हमने रिपीट करनी है अब। एक, दो, तीन, ये फंदा उतारा। चार फंदों का ये design है। तीन बुन लिए, एक फंदा उतार। जो तीन फंदे बुनते हैं उसमें सेंटर वाला फंदा हमने उतारना है। ये फंदा उतार लिया। दोनों तरफ से हमने सीधा सीधा ही बुनना है। सीधी तरफ से भी सीधा और उल्टी तरफ से भी सीधा, दोनों तरफ सीधा सीधा ही जाएगा। धागा आगे, धागा पीछे कर लेना फंदा उतारने के बाद। फिर धागा आगे, फंदा उतारा, धागा पीछे, फंदा उतारा, ये देखो सिर्फ चार सिलाइयां में अब अब हमने लाइट color उतार बुनना है। एक बार डार्क बुनना, एक बार लाइट। एक बार आपको फिर बता देती हूँ। ये फंदा उतारा, बुना, ये भी बुना, और सेंटर वाला फंदा हमने उतार लिया बिना बुने। फिर तीन फंदे बुने, ये सेंटर वाला फंदा उतारा, फिर तीन फंदे बुन के फिर सेंटर वाला फंदा उतारा, फिर फंदा उतारा, दो फंदे हमने बुन लिए। उल्टी तरफ से जो उतारा था वो हम उतार लेंगे, धागा पीछे करके तीन फंदे सीधे, फिर धागा आगे, फंदा उतारा। दोनों तरफ से सीधा सीधा ही बुनना है। चार सिलाइयों की उनती है और चार फंदों की, चार सिलाइयां हमने रिपीट करते जाना। ये देखो, ये मैंने डोरी बनाकर आगे टिक्की सी मैंने बना के डाल दी। आप भी ज़रूर बनाना बच्चे के लिए, बहुत सरल है। ऊपर मैंने सीधा उल्टा ही बुना, नीचे मैंने design डाला। होपफुली आपको पसंद आएगा। Thank you. Like share subscribe करना मत भूलना।